नमस्कार में हुनिवेदिता पिछले दो विश्वकप जो भारत ने अपने नाम किये उनमें कई खिलाडियों का प्रदर्शन बेहर भी रोमान्चक और हमेशा याद रहने वाला रहा जिनमें से एक है क्रिकेटर युबराज सिंग जिन्होंने 2011 के वाल्ड कप के समय अपने अकेले के दम पर कई माच टीम इलिया की छोली में डाल दिये थे सिर्फ बल्ले के साथ नहीं बलकि गेंदबाजी में भी युबराज सिंग ने अपना सर्वश्रेष्ट प्रदर्शन दिया था युवी के नाम एक रिकॉर्ड ऐसा है जिसे उनके बाद कोई भी खिलाडी आज तक नहीं तोड़ पाया है विश्वकब के एतिहास में युवराज सिंग ही एक मात्र ऐसे भार्तिय स्पिनर है जिन्होंने टीम इडिया की तरफ से किसी मैच में पांच विकेट लेने का गौरब हासिल किया था ना तो पहले और ना ही उनके बाद कोई स्पिनर ये कमाल कर पाया है यानि युवी विश्वकब के एक माच में पांच विकेट लेने वाले एक मात्रुप भार्तिय स्पिनर है 2011 वाल्लकब के लीग माच में आईरलाइंड के खिलाफ युवी ने बेंगलूरू में तूपानी गेंदबाजी कर ये रिकॉर्ड अपने नाम किया था इस माच में धोनी ने टॉस चीट कर पहले गेंदबाजी का फैसला किया था धोनी के इस फैसले को युवी ने सही साबित किया और आईरलैंड की टीम को महस 207 रन पर आउट करने में बड़ी भूमी का निभाई थी इस माच में युवराज ने 10 ओवर में 31 रन देकर 5 विकेट लिये थे ये युवराज के वन डे करियर का गेंदबाजी में बेस्ट प्रदर्शन भी था यही नहीं इस माच में युवी ने नाबाद 50 रन की पारी भी खेली थी और टीम इंडिया को इस माच में 5 विकेट से चीत मिली थी युवराज को इस ओल राउंड प्रदर्शन के लिए प्लेयर ओफ दे माच चुना गया था युवराज सिंग ने 2011 वॉलकप में सारे मैच नहीं खेले थे उसके बावजूद भी युवराज सिंग को प्लेयर ओफ दे टोर्नमेंट चुना गया युवराज ने 2011 विश्वकप में कमाल की गेंदबाजी कर 15 विकेट लिये थे और 7-7-312 रन भी बनाये थे अगर युवराज के वंडे कर्यर की बात करें तो युवराज ने अब तक 304 मैचों में 111 विकेट लिये हैं और 8701 रन बनाये हैं युवराज सिंग एक उंदा खिलाडी हैं और किसी भी कंडिशन में मैच को अपनी तरफ करने का माददा रखते हैं साथ एक पावर हिटर के रूप में भी युवराज सिंग को पहचाना जाता है